हेलो फ्रेंड्स, मैं dr.tarang Rastogi आप सबका अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज का मेरा टॉपिक है गैस। गैस का क्या कारण होता है और इससे कैसे बचा जा सकता है और इसके क्या homeopathic treatment है, आज हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। गैस, गैस जब हम खाना खाते हैं तो खाना अगर हमारा ठीक से नहीं पचे और उसका अवशोषण सही से नहीं हो पाए तो ये गैस के रूप में बदल जाता है। गैस जैसे कार्बन डाइऑक्साइड हो गई, हाइड्रोजन हो गई, मीथेन हो गई, ये सारी गैसें हमारी बॉडी में बनती हैं और ये डकारें और गैस के रूप में हमारी बॉडी से बाहर निकल जाती हैं। गैस के क्या कारण हैं, आइए हम इसके बारे में बात करते हैं। गैस का बड़ा कारण है Constipation. Constipation की वीडियो मैंने आपको पहले बना चुकी हूँ और उसमें मैंने बताया है कि Constipation कैसे बॉडी में हो जाता है। Constipation होने की वजह से जो हमारा मोशन होता है, यानी हमारा जो मल होता है, वो हमारे पेट में इकट्ठा होने लग जाता है और उसमें से गैसें निकलने लग जाती हैं और ये बहुत ज़्यादा हानिकारक होती हैं हमारे लिए और ये गैस के रूप में बाहर आने लगती हैं। दूसरा कारण है हार्मोन। प्रेगनेंसी के समय क्या होता है कि जो हमारी बॉडी में हार्मोन बनने लग जाते हैं, अलग-अलग टाइप के हार्मोन होते हैं, जिसकी वजह से भी गैस बन सकती है। या फिर डाइजेस्टिव सिस्टम आपका वीक हो गया हो, स्पेशली ओल्ड एज में क्या होता है कि हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो वीक हो जाता है, जिसकी वजह से भी गैस बनने लग जाती है। या फिर आप गरिष्ठ भोजन कर रहे हो, जैसे राजमा हो गया है और उड़द हो गई है, पत्ता गोभी, फूल गोभी, अरबी, छोले, ये सब खाने से भी हमारे पेट की पाचन क्रिया सही से नहीं हो पाती है और वो गैस बनने लगती है। या फिर आप अपना भोजन टाइम से नहीं ले रखे हो, ले रहे हो, सुबह का भोजन शाम को और शाम का लेट नाइट में कर रहे हो, जिसकी वजह से भी गैस बन सकती है। या फिर आप बेमेल का खाना खा रहे हो, जैसे आप खाना खा रहे हैं और खाने के साथ कभी कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं, कभी दूध पी रहे हैं, कभी चाय, कॉफ़ी, इन सब चीज़ों का सेवन कर रहे हो, जिसकी वजह से भी गैस बन जाती है। या फिर, या फिर आपका खाना टाइम पे नहीं खा पा रहे हो, ये होता है। या फिर आपको कोई मानसिक तनाव हो, चिड़चिड़ापन हो जाता है जैसे, या फिर एंजाइटी हो, जिसकी वजह से भी हमारी बॉडी में गैस बनने लग जाती है। या फिर लंबे समय तक आपने कुछ भी नहीं खाया हो, जिसकी वजह से गैस हमारी बॉडी में बनने लग जाती है। इसी की वजह से एसिडिटी की प्रॉब्लम भी रहने लगती है। या फिर आप ज़्यादा फास्ट फूड्स खा रहे हो, जंक फूड खा रहे हो, जिसमें मैदा ज़्यादा होती है, जो मैदा होती है वो हमारी बॉडी में, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में सही से पच नहीं पाती है और वो गैस का रूप ले लेती है। ये सारे कारण होते हैं जो कि गैस बनाते हैं। अब कुछ डिजीज़ कारण भी होते हैं जिसकी वजह से गैस बनने लगती है। जैसे अगर आपका फैटी लीवर है तब भी गैस बनने लग जाती है, और या फिर आपको गॉल की गॉल स्टोन हो, यानी कि पित्त की थैली में अगर पथरी हो, या फिर आपका गॉल ब्लैडर रिमूव कर दिया गया हो, हटा दिया गया हो, या उसका ऑपरेशन हो गया हो, जिसकी वजह से भी गैस बनने लग जाती है। किडनी स्टोन की वजह से भी गैस बनती है, अल्सरेटिव कोलाइटिस हो गया, शुगर हो गई, या फिर पैनक्रियाज में आपकी कोई प्रॉब्लम आ गई हो जिसकी वजह से भी गैस बनने लग जाती है। ये सारी डिजीज़ हैं जिसकी वजह से हमारे शरीर के अंदर गैस बनने लगती है। अब क्या सिम्टम लेके पेशेंट आते हैं गैस का? जनरली बहुत से पेशेंट आते हैं, वो कहते हैं कि डॉक्टर साहब मेरे ना सिर्फ ऊपर के पेट में गैस बन रही है। बहुत सौ के ऊपर के पेट में भी गैस बनती है, बहुत सौ के क्या होता है कि पूरे पेट में ही गैस बनती है, बहुत सौ के पेट के नीचे वाले हिस्से में गैस बनती है। तो ये अलग अलग पेशेंट होते हैं जो इस गैस की अलग अलग कंप्लेन लेके आते हैं। अब क्या होता है, ऊपर कम गैस बन रही है तो जो गैस होती है वो अपवर्ड मूवमेंट करती है, जिसकी वजह से हमें चेस्ट में भी पेन फील होने लग जाता है, कमर में दर्द होने लग जाता है, जी मिचलाने लग जाता है, उल्टी और चक्कर ये भी हमें आ सकते हैं। ये सारे मैंने आपको बताया है कि गैस के क्या सिम्टम्स होते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ, अगर नॉर्मली गैस बनती है तब तो ठीक है, तब तो आप कोई भी दवाई खाएंगे तो वो ठीक हो जाती है। बट गैस का अगर लंबे समय तक गैस अगर चल रही है तो फिर हमें इन्वेस्टिगेशन करवाने पड़ते हैं, कुछ जांच होती हैं जिससे हमें पता चलता है कि गैस बनने की वजह ये है। तो इसके लिए हम एक्सरे कराएंगे, x ray, endoscopy, MRI, CT scan और जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है, मीथेन गैस होती है, इन सब का भी टेस्ट होता है। इससे हमें पता चलता है कि हमारी बॉडी के अंदर ये डिजीज़ है जिससे वजह से हमें ये लक्षण गैस का आ रहा है। फ्रेंड्स, अब मैं आपको कुछ घरेलू चीज़ें बताती हूँ, जो कि घरेलू चीज़ें भी हमारे मसाले होते हैं जो भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं, जो हमारे गैस को कम कर सकते हैं। एक तो जीरा और एक अजवाइन आप ले सकते हैं। जीरा, अजवाइन, काला नमक को आप गर्म पानी में डाल के उसमें से हल्का सा नींबू डाल के अगर आप पिएंगे तो आपको गैस से आराम मिल सकता है। या फिर फ्रेंड्स, हींग होती है जो कि हम सबके किचन में मिलती ही है, हींग बहुत अच्छा काम करती है। तो आप हींग को थोड़े गुनगुने पानी में एक चम्मच ले सकते हैं और उसके बाद आप गर्म पानी पीजिए, क्योंकि हींग थोड़ी टेस्ट में कड़वी होती है। तो आप हींग एक चम्मच लेने के बाद फिर आप गर्म पानी पीजिए, जिसकी वजह से आपको आपको आराम मिलेगा। अब मैं आपको बताती हूँ कुछ होम्योपैथिक दवाइयाँ जो कि इसके लिए बहुत रामबाण कारागार हुई हैं, उनके नाम मैं आपको बताती हूँ और कैसे लेना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आती है मेरी दवाई Carbo veg. Carbo veg के अंदर क्या होता है, जनरली इसके अंदर जो पेशेंट कहता है वो मतलब क्या सिम्टम्स होते हैं कि आप Carbo veg यूज़ कर सकते हैं। इसमें हमारे पेट के ऊपर वाले भाग में गैस बनती है। ऊपर वाले भाग में गैस बनने की वजह से पेशेंट को छाती में भी दर्द होता है।
छाती में भी तेज़ दर्द होता है और दबाव सा महसूस होता है। ऊपर का पेट जो होता है वो भारी भारी रहता है। इसमें अगर पेशेंट को डकारें आ जाती हैं या फिर उसकी गैस पास हो जाती है तो उसे बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। इसके अंदर क्या होता है, अगर पेशेंट को मोशन आता है तो पेट में बहुत ज़्यादा सड़न है, सड़न की वजह से इसमें क्या होता है, इसको मोशन होता है वो लूज मोशन होता है। ये सारे सिम्टम्स हमारे Carbo वेज के होते हैं। हमें Carbo वेज 30 में यूज़ करना है। दिन, एक दिन में हम इसकी 5 डोज यूज़ कर सकते हैं। हमें जीभ पर 5 बूंदें इसे लेनी है। और दूसरी मेडिसिन आती है मेरी China. China 30 हम यूज़ करते हैं। इसकी हम 5 बूंदें दिन में 5 बार हम ले सकते हैं टंग पर। अब मैं बताती हूँ क्या लक्षण होते हैं इसके। इसमें क्या होता है कि जो पेशेंट होता है वो कहता है कि मेरे पूरे पेट के अंदर बहुत गैस बन रही है, मुझे पेट में बहुत ज़्यादा भारी भारीपन सा हो रहा है, मुझे चक्कर भी आ जाते हैं, मेरा जी भी मिचलाता है और इस कंडीशन में हमें चाइना यूज़ करनी चाहिए। अब आती है मेरी तीसरी मेडिसिन Lycopodium. Lycopodium 30 हमें यूज़ करनी है। दिन में हमें इसकी 5 बूंदें अपनी टंग पर लेनी है और दिन में हम इसे 5 बार यूज़ कर सकते हैं। इसमें क्या होता है कि जो पेशेंट होता है वो कहता है कि डॉक्टर साहब मेरे ना पेट के नीचे वाले हिस्से में गैस बनती है और इसमें गैस बनने की वजह से मेरे नीचे वाले हिस्से में दर्द भी होता है और भारी भारीपन सा मुझे महसूस होने लग जाता है। वो कहते हैं कि ज़्यादातर जो मुझे गैस बनती है वो मुझे चार से शाम को 4 बजे से लेके 8 बजे के बीच में ये मेरी गैस बनती है, तब हम Lycopodium के बारे में सोच सकते हैं। एक आती है फ्रेंड्स एसफटीडा। एसफटीडा को हमें थ्री एक्स में यूज़ करना है। इसकी हमें 5 बूंदें दिन में 3 बार हमें लेनी है। इसमें क्या होता है, एसफटीडा जैसे हम सब लोग जानते हैं कि एसफटीडा को आम भाषा में हींग कहते हैं। तो हींग में क्या होता है कि हींग तो वैसे ही बहुत अच्छा काम करती है। अगर किसी को डकारें आ रही हो, गैस पास कर रहा हो, इवन बच्चों में बहुत अच्छा वर्क करती है हींग। अक्सर माताएं क्या करती हैं कि गर्म पानी में हींग को घोल के उनकी नाभि के चारों तरफ लगाती हैं छोटे बच्चों के, तो गैस उनसे रिलीज़ हो जाती है। तो इसी तरीके से हमें आ, मैंने आपको बताया कि थ्री एक्स में हमें इसका सेवन करना है। अब आती है मेरी Mag phos. Mag phos के अंदर भी गैस बहुत ज़्यादा बन जाती है पेट में, कोलिक जैसा दर्द होने लग जाता है, तब हमें Mag phos 30 दिन में 3 बार और 5 बूंदें अपनी जीभ पर लेनी है। अब आती है मेरी Nux vomica. अगर कोई पेशेंट कहता है कि डॉक्टर साहब मेरी रात को गैस बनती है, तो हमें Nux vomica सोने से पहले हमें 30 में उसकी 5 बूंदें अपनी जीभ पर लेनी है, तब पेशेंट को बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। फ्रेंड्स, अब जो भी दवाइयाँ मैंने आपको बताई हैं वो सारी आप किसी अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ही लीजिए। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.